कि बच्चे ओनलाइन के बहुत धांसों कुश्चन है पर इस तरह की कुश्चन को करने का बड़ा अच्छा तरीका बताता हूं ठीक है क्याता है लेट एक्सवन टू एक्सन एन ग्रेडर देन इक्रेट टू थ्री भी रेंडम सैंपल फोलो पॉजन दिस्ट्रिबूशन कि एगे नहीं है मैं हाँ सबसे पहले तो समेशन एक्साइब और एक्साइब फोलो करता है पॉजन गोबच्चो विद्पारमिटर ठीटा तो पहले बताओ समेशन एक्साइब कंप्लीट सफिशन स्टैस्टिक्स होगा कर नहीं होगा अरे भाई पिट्मेंट कूपमें थिरम समेशन एक्साइब सफिशन स्टैस्टिक्स है ना ओके अगर सफिशन स्टैस्टिक्स है तो अब समेशन एक्साइब इस्टिपूशन क्या होगा हमारे पास पॉजन विद्पारमेटर वाट एंड थीटा राइट हमें शो करना है तर द्राफ एकी पार माइनस टू थीटा बार्ण थीटा क्यू तो मीन्स हमें वी आपटेशन ओफ अनबास्ट नेस जो भी यू कोई ले ले लेते हैं ले ले दिस बीटी तो क्या फॉमला उता एक्स्पेटेशन गा बताऊ summation i0 से पॉसिंगा फॉमला e की पार u into e की पार minus lambda na lambda की पार t upon t factorial must be equal to what e की पार minus upon expected values की इसके बरावर आने चाहिए ना भाई ओके नहीं नोटेशन यू ले ली क्यों टी उसके लिए ले थी मैंने थीटा की पार t upon what तो e की पार n थीटा उस तरफ गए तो प्लस में होगा ना तू थीटा प्लस into थीटा का q क्या इसमें से minus थीटा भार ले सकते हैं अरे बोलो क्या इसको sigma form में ला सकते हो आप आशीश हम इसको sigma form में ला सकते हैं बेटा देखो summation ध्यान से देखना r to the power x minus k upon x minus k factorial अच्छा उसमें value कांसे इस्टूड है n की 3 से शुरू है ना वो भी change करता हूं भी so x is equal to k to what को क्या मैं e to the power r बोलता हूं भीटा आर यी तो बोलेंगे तो r क्या होगा यहां पर बताओ what is r here is summation minus का क्या करें minus को अंदर ले जाएं हां हां क्यों ऐसा करते हैं क्यों होते हैं अब ठीक है अब इसको लिखते हैं थीटा की पार एन माइनस टू अपॉन अधी कांसे इन कांसे भी से ना थी से स्टार्ट लूंगा इसकी थी से इन इफिनिटी एन माइनस थ्री अपॉन एन माइनस थ्री फेक्टोरियल इंटू ठीटा क्यूब लिख सकता हूं के नहीं अरे बोलो यार जल्दी से एन माइनस टू नहीं है अच्छा नीचे क्यों थीक तो है एकदम परिफेक्ट है विटा रे समिशन समिशन आगे ना दोनों तरफ नहीं आया क्या यू इन्टू एन ठीटा की पार्टी एपॉन वाट नाव कंपेरिंग बोद दा साइड्स देख यह भी जिरो से कहा तक है टी टी की वैली ले रखी है आपर मैंने एन की जिए ले लेता हूं पताव टी ले ले तो महाँ पर पर नहीं थाता ना वो तो यह एन हाँ ठीक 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 अब करो जड़ा इसको सॉल जड़ा ज़रा सा तो क्या लिखेंगे इसको ठीटा एन-2 का पार वाट एन-3पान एन-3फेक्टोरियल थीटा क्यूव क्या थीटा क्यूव कट रहा है n to the power t t factorial theta to the power t यह आ रहा न है आपड़ा t minus 3 minus t हो जाएगा वो और t factorial कैसे सोलब होगा t into t minus 1 into अरे यू ले क्या आना बिटा आपको n to the power t t factorial को t into t minus 1 into t minus 2 into t minus 3 का क्या ही कट गया क्या बचा ना अब उस तरफ ले के जाओ ना बागी सारी टम्स को u is equal to क्या हो गया theta की पार n minus 3 upon theta की पार t और n minus 2 की पार n minus 3 upon n to the power t into what theta cube था ना हम आपर हो गया वो भी solve theta 2 जाए और यह t t minus 1 t minus 2 भी तो जाएगा इंटो गया वाट कुछ काट हो गया ज़ी ज़ीं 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 चफटा फट वाट कुछ सॉल्व करें इसको इसको भी इन की पार इन माइनस इसको भी टी नहीं कर दिया है टी कर दो जो भी करना आपको एक चीज कर दो तो टी अपॉन एंट टी माइनस वन अपॉन एंटी माइनस टू अपॉन एंटी नहीं यहां कर दिया मैंने बात एक है गेटी मैंने सरी यह नहीं है चेक करो भाई क्या अंसर एकी भी हई आधी अज़िए है भी आएगा में दस्वाल करके में परस अंसर क्या एंसर मैं तो एंसर में निकाल हो हूं मेरे रिरेशन से तो देखो क्या आ रहा है कि टी बाइन टी बाइन माइनस वन बाइन स्विटी एन माइन माइनस टू बाइन कुछ गरबड़ी करी है कोई पर हाँ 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 तो एक ही बात है लास्ट में जाके कलती कर दिये समझ में आपर किया किया मैंने ऐसा बुक में वे इसे कर रखाए है अब ठीक है दोनों तरफ को सॉल्व करके हमने सिर्फ यू निकला लास्ट में यू हमारा इसके बराबर आ गया तो देखलो किसके बराबर सॉल्व हो गया कि अनगला जाला इसने में हो आप जाए है कि अनलेन मालों आप छॉट नेंस यूसर्ट नेंने इसको ने मेरे फिर्यांड़ कॉट्ल करते पिछली बार मेने इसको लोगता lot आपाफाए उसमें क्या है कि यह की पार मैंने शूटा पोज़ेन रूंडो क्या फॉर्मला था थीटा कीव का क्या था देखो ना शौटकुट दिये में आपको दोनों का प्रड़्ट कर दो कि रूंडो जरा की पार मैंने फूर्म फटीटा किसका अनबाइस था माइनस एन माइनस हाँ हाँ अनुपाइज एस्टिमेटर फॉर एकिपार ओके और अच्छा मैंस टीटा हो गया अब बचा क्या ठीटा क्या बताओ क्या था एक्स इंटू एक्स मैनस वन इंटू किसका अन बाइज था यह शॉटकट वाला है अब एक्स को टी कर दे न प्रीज ठीक है दोनों को मट्प्लाई करो जाए तो यहां कर रहा हूं n-2 n की पार t into t into t minus 1 into t minus is unbiased estimator for e की पार minus 2 theta into what theta cube यह टारिट किया था मैंने shortcut से shortcut ज्यादा अच्छा था ना पर बच्चे का phone आया था सर मुझे समझ में नहीं आ रहा आप shortcut से कर तो रहे हैं कैसे कर रहे हैं मैंने फिर लॉंकर से खिया किसकी किसकी कि मैं कि मैं कि एंट्री से स्टार्ट हो रहा है न कि क्या हुआ कि अरे यह shortcut पहले करा चुका हूँ यह मैं क्वेशन कि यह बड़े मेठेट से रहा थी है बड़े शॉटकट से रहा थे दोनों मेठेट का solution दे दूंग आपको कि शॉटकट ही अप्लाई करना प्लीज इतना टाइम कोन लगाएगा महा पर जाकर अ अच्छा ओशन था नहीं इता चलिए नेक्स्ट क्या करना होता है विसके बाद करना बड़ता है इसको कि मैं बहुत सारे कुशन करने हैं सब तुम्हार ली है मेरे पास मेरे खुद रखे क्या करूंगा सारे ऐसे ऐसे अच्छ इसमें एसे आता है ओके ठीक है अज़ा वही इस क्वेशन को थोड़ा समझाता है शौर्टकट मैं करा चुका है क्या कराया था याद किसी को शॉटकट डिर फिटम बढ़ा है आँ हैंना तो मैंने पहले स्टकट बताता हूं अःज लॉग कट भी बताता हूं पुरे डिटेल में भी नुक्या था इसका हैक एकस फोलो करता है काई स्क्विर N और Y फोलो करता है काई स्क्वेर M इफ N इस ग्रिटर दन M देन प्रोबैबिटी X इस ग्रिटर दन A विल बी ग्रिटर दन इकुल तो प्रोबैबिटी Y इस ग्रिटर दन A राइट ना यही बताया था मैंने अगर डिग्रे फ़र्णम बढ़ा तो प्रोबैबिटी भी बड़ी होगी करेटे बात आओ देखो अब इसको तरीके से देखो तोड़ा और अच्छे से आओ बोड़ पे तो यहाँ पर दो डिस्टर बुचना है एक करडिगरे फिडम X करडिगरे फिडम क्या है 1,2,3,4,5,6 गोज तो इंफिनिटी यह PDF है आपका ब्ली वाले का मॉड बताओ मॉड वट इस अ मॉड फिडम फिडम माइनस तू ना क्या है गाइसका 4 वट इस अ मॉड फिडम माइनस तू तो लाल वाले का मॉड है 1 राइट तो यह लाल वाला करव है भई जिसका मॉड आपका 1 है दिस इस दे मॉड अंजी बच्चो ठीक है यह बात अन्दिस इस Y फोलोज काई स्क्वेर 3 ब्ली वाले का मॉड क्या है 4 मालो यह मॉड है यार फोटो का अज़स कर ले ना प्लीज यह क्या है काई स्क्वेर 6 अब प्रोल्टी देखनी है 7 से बड़ी किस से बड़ी देखनी है 7 से बड़ी देखनी है ना पका मालो 7 यह रहा तो 7 से बड़ी में किसका अरिया जादा है लाल वाले का अरिया जादा है कि निले वाले का अरिया जादा है बताओ बताओ यह एरिया किसका जादा है निले वाले का जादा है तो प्रोबाइबिटी उसके बड़ी होगी कि नहीं होगी भाई अरे क्लियर समझ में आगे ना यह तो यह लॉजिकली समझ में आगे अब आपको यह लेस देन में उल्टा हो जाएगा अगर पूछे तो आपसे अरे ठीक है बिटा तो हमने मौड निकाल के देखा मौड के बाद एरिया ड्रॉग गिया कर मैंने तो साफ साफ दिख रहे है कि ब्लू वाले का एरिया जादा है इस केंपर टू दा रेडवल तो एरिया जादा है तो पूरटी भी जादा होगी बाकि वो शॉटकट तो आपको पता ही है पर लेकिन नहीं आएगा आचुका बहुत होगा पग्येस कॉशन से लोग कुछ आएगा थोड़ा चेंज करेगा तो आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा बस ठीक है बिटा लिखे लो प्लीज इसको लिखना था पिटा मौड बाद में आए तो इसका मतलब ये मौड मैक्सिम वैल्यू है इसका मौड यहां है तो इसका मैक्सिम वैरिया यहां होगा इसका मैक्सिम वैरिया यहां होगा तो बाद में मैक्सिम वैरिया ब्लीव का जादा है ना इसके इंपर तो रेड़ बिटा यह मैं पहले आपको नेट के कुश्चन भी मैं तीन साल से करा रहा हूँ इस कुश्चन को आ भी रहे बार बार हर बार दी नेट में पहले से आता है आगे चले फिर से इसको अटाना ना अगे तरीकी यह सही है और अब इस से नहीं इस से कौन से ज़ेगा यह अच्छन पे थे हम थेंक यू चलो याँ क्वेश्चन है भाई यह तो मज़ा आजाएगा आप तो कराया था चार मैंने प्रश्चन में कराया था दुबारा बताता है अच्छे से आपको जगा चीए शुकराने पहले तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने से पहले एक बात याद रखो है डिस्ट्रूजन कौन सा है एक्सपोनेंशल है ना तो दो बाते ही आपको याद रखने पड़ेंगे अगर एक्स एक्सपोनेंशल को फोलो कर रहा है विद पैरामिटर ठीटा हो जाएगा गामा एन ठीटा पक्का यह होगा ना और हमने यह पड़ा हुआ है तू लैम्डा एक्स फोलोज काई स्क्वेर टू अलफा यह सो नॉट कभी पड़ा होगा ना यह गामा में अच्छा तो यहां क्या हो जाएगा बताओ तू ठीटा फैर्मटर ठीटा है एक्स की जेन क्या जाएगा हीचल अनठ काई स्क्वेर टू अलफा ना तो अल्फा कितना है आए कि है कि अमिए पैर इन अन अलफा तो तो यह हो गया दखो टूटी एक साइफ फोलोस काई स्कुर्एर 2 इन यह इस्टिबूशन बनना आता है आपने को साइब को पूछा क्या है यह गामा काई स्कुर्एर 2 तो इन तो इन चालना है तो तो अपने को है ना दिया हुआ क्रिटिकल रिजन के निए दिया हुआ आ जाओ प्रीज तो अल्फा इस एकुल टू प्रोबैबिटी समेशन एक साई इस ग्रिटर दन हाफ पाई स्क्वेर अच्छा तू एन वन मैनिस अल्फा वन एच नॉट इस तू मतलब थीटा क्या लिए दिग में एंभनों स्क्वेर आफ इसको टू टी थीटा समेशन एक साई एवन आञा वेटा ।ு टीटा समेशन एक साई इस डेडर दन है ना थीटा हाफ का इस्टेड फार टू इस नोट थीटा है प yhtस्वेर थीटा समेशन ऑ्रिव migration i इस ग्रीटर दन अब ठीटा के वैलु लेंगे जो भी लेंगे काई स्क्वेर टू एन इंटू एच नॉट और इस इस एक्स्प्रेशन से ये क्या अंसर आना चीए कब 1 मैंसल आएगा जब ठीटा हमारा क्या होगा 1 होगा । अगर यहां पर भी chi square 2N है और यहां पर भी chi square 2N gamma है तो answer gamma है ना तो answer रहागी है 1- alpha अगर theta की value क्या हो जाएगी 1 तो theta 1 किस में है सरफ first में है सरफ यह तो चलो और भी करते है power of test भी निकालते है जगेट जी यार इसके लिए करने के लिए next page पर करूँगा उतार लो पहले तरह अरे 1- alpha समझ में आगे ने तो नहीं है 1- alpha क्यों gamma अरे भाई यह दिखना यह 1- alpha था ना is equal to 1- alpha question में दिया है जो यहां होगा वो ही यहां हैगा नहीं समझे question में दिया है नहीं होता कुछ नहीं है था question में बोल रहा है कहता है where for any gamma belongs to where chi square 2n gamma is a fixed point such that probability chi square 2n is something is greater than this is equal to this then the critical region r corresponds to the what जो भी दिया होगा यह कर तो सही आगे यह पहला पार्ट आ गया वन मैनेस अलफा आ गया तो ए पार्ट गलत होगे न मतलब आपका अलफा नहीं है न मतलब आना चाहिए था तो बी भी गलत हुआ कि नहीं हुआ बताओ दोनों ही गलत होँगे क्योंकि ठीटा की वैलिट टू के लिए तो वैलिटी नहीं करेगा यह है क्योंकि दोनों में एच नॉट ट्रूल होगे आप साइज की बात हो रही दोनों में सुन आशीश साइज अलफा ना साइज क्या आगया हम आपर वन मैंस अलफा गलत होगे ना यह और अगर एच नॉट में ठीटा को टू लेते हैं तो वन मैने से लेकिन ठीटा वन पर आयागा वन मैने से अलफा तो ना वह तो दोनों गलात होगे ना यह और भी हमारे अब क्या करने हैं साइज की जिगह किसके बात करें मौस्ट पारफुल टेस्ट होता साइज बीटा बीटा की बात करने हम जिसमें कॉन टू होगा एक वन टू झायाद इसके बात वात करने हम जिसमें कॉन की बात करने हम जिसमें झाल टू है और आर शू होगे नागे नागे हम बात करने हम बात करने हमतिता व्रweं यह तो रूम्मार करते हैं परिदी आगे समझ में अब बीटा निकालो बीटा क्या होता है टाइप 2 होती ने बिटा क्या होता है प्रोटी रिजेक्ट होता है तो वन मैनिस कर दोगा ने इसको करो करो तो वन मैनिस बीटा जाएगा बताता हूं को भी करके अब सीडी में से कौन सांसर आएगा वो देखना है भी मैं करो झाएगा वोता है तो वम्या हि शेखना है एलाएगा झांसर व brag इसको यह पिर से और जिगर ढूंट थोड़ी को हता है पाउर टेस्ट किया मालो बीटा वन में इस बीटा को बोलता है ने पाउर टेस्ट प्रबैबरिटी की जेट टेच नोट होता है ना वारा तो समेशन एक साई इस ग्रेटर देन फिर से वही बनाऊ बिटा तुवन वन वन वाचल इस ट्रू एच वन इस ट्रू तो टू थीटा वही सेम चीज़ करेंगे ना बिटा फिर से है एच वन ट्रू मतलब थीटा इस इकल टू कुछ भी ना अगर मानलो मैं यह कर रहा हूं सी वन तो क्या आया बिटा इस ग्रेटर देन टू से टू कटा प्रेटर इसे दिए टू टू से एकल टू?? देखो मैं इसको ऐसे लिख से दिखाता हूं किया इसको ऐसे ज़ता हूं 1-probability काई स्क्वेर 2N is less than काई स्क्वेर 2N 1- alpha when when h1 is true तो इसको 1- वास्ता में टाइप 2 रहा बोलना चाहिए ना आना तो अंसर 1- बीटा चाहिए जब कि आ गया रहा है 1- बीटा 1 है ठाइप तो नोट रजे टेच नोट लेश्टन का मतलब क्या होगया यार तो और ऑप्शन A,B,C गलत है,D ठीक है बलत है यह भी गलत है यह भी जलत है यह भी गलत है धी कहा अगा पता नहीं 1-β, देखो आ रहा नहीं दिख रहा है, दिख रहा है हालका सा, 1-β, यह देखो 1-β, नहीं समझ में आया भी, भाई, वो do not reject है, तो मतलब do not reject है, तो क्या होता, type 2 error होता है, तो it is power of test is equal to 1-β, तो आ गया है यार, ठीक तो है, अब क्या ची यह, जब h1 true है, मतलब theta is equal to kya है, 1 है तो इसका मतलब d option is correct, अरे बाबा इसी से किया, इसी को बस greater than था, तो 1- कर दिया, तो less than में तो यह type 2 error होगी ने बिटा यह तो, तो type 2 error को क्या बोलता है, बिटा, तो 1-β, पावर of test तो हो गया, ठीक है, जगह नहीं थी पर लिख दिया है, मैंने, लिखा solution बिटा, नहीं सम लिख लो ढंग से प्लीज, बहुत अच्छे से कर दिया है, पुरा solve और क्या करूं इसमें, इसको लिख दो, यह पावर of test, कुछ भी मतलिको, पावर of test और अब करना शुरू करो, यह लिख दिया, इसको greater than को 1- कर दिया, यह बीटा हो गया आपका, टाइप 2 error, do not reject, आच न आपका, यह भी हटा तो बेशक आप, इसको इतना ही काफी है, कर दिया है इसी, तो हालत खाफ होगी है, यहां खड़े होके, हो गया, ओलनाइन वारतों कर बोलता नहीं है, हाँ, अब उपर से जाओना है, अच्छा, अगले पेज पर होते हैं शीट पर लेकिन वो यूज की नहीं किसी लिए, चलो आजाओ, नेक्स्ट क्वेश्टन, चलो आजो, नेक्स्ट क्वेश्टन, तो क्रिटिकल रीजन का फाम्मला है, लाइक्लि हुड ऑफ एच वन अपॉन लाइक्लि हुड ऑफ एच नॉट इस ग्रेटर दें इक्वल टू के करेट है यह बात, विच इस टू माइनस, तो क्या एक्स लेस्टन इकल टू सी आएगा क्रिटिकल इजन, देखके बताओ फट आफट सारे बच्चे, आगे एक्स लेस्टन इकल टू सी के निया है बताओ, रे भाइट टू एक्स को दर ले जाओ गए, एक्स लेस्टन इकल टू सी आगे न, जो भी होगी वैल्यू, ओके, अब अल्फा किसके बराबर दिया है, अल्फा इस इकल टू पॉइंट विच इस प्रबाबिटी रिज पॉइंट वन, अब क्या रूणना है आपको, टाइप 2 अरे रूणना है, टाइप 2 अरर क्या होता है, प्रबाबिटी दू नोट रजे टेच नॉट ना, तो X इस, ग्रेटर देन C ना, F1 X, तो F1 X में ग्रेटर देन C का मतलब, C से, C की वैल्यू पॉइंट वन से, वन, औ पॉइंट वन से, वन कोई बच्चा तो बता दो क्या अंसर आएगा, पॉइंट एट वन आएगा, पॉइंट एट वन आएगा, पॉइंट एट वन, C की वैल्यू पॉइंट वन है, पॉइंट वन से, वन इंटिग्रेट कर दिया, आर और रैस वाला कोशन आगया तरह, निगलिया परिदी, हटा दूँ, ओनलाइन वालों लिख लिए आपने, किस से, अच्छा, उससे कर लेता है, अगलिया, यही क्वेशन पुच्छा था भाई, आर रैस वाला, सारे पाट करें इसके, बाच लिए अच्छा अच्छी है, X1 to XN be a random sample from our distributional party energy function, Theta 0 से R minimum, S maximum, then which of the following statements I do, RS is jointly sufficient for Theta, yes or not, A solution, Haa, ofcourse, x1 xn is less than theta so we can say theta 1 cap is equal to minus x1 and theta cap is equal to xn so therefore x1 and xn are jointly sufficient but not complete so a option is correct s is mle of theta second part answer mle of theta please board पर देखिए आपके 2 mle theta है ना तो mle of theta के लिए you have to draw a likelihood function का graph l theta तो आपका function क्या है one upon two theta है ने बिटा अजी आशीश बाबू तो ग्राफ ऐसा होगा लाइक लूड का one upon two theta का graph ऐसा होगा आपकी value minus x1 minus x1 अगर x1 negative है हो सकता है यहां पर हो पर xn तो बड़ी value होना है largest value तो आपका maximum होता है mle क्या होता है maximum likelihood estimation तो maximum किस पे है मेरी मम पे तो पोच रहा है s is in mle of theta no mle of theta क्या आपका x1 नहीं आ रहा ना बिटा अरे बोलो भाई xn mle नहीं आ रहा है अच्छा और और तरीका sir sir हमें graph बनाना नहीं आता please आप हमें alternative method बताईए तो I'll give you alternative method this is theta 1 cap this is theta now we have equation theta cap is equal to lambda theta 1 cap plus 1 minus lambda theta 2 cap what is theta 1 cap minus x1 right plus 1 minus lambda xn correct है बटा अब lambda की कोई भी वेल रखो 0 से 1 में lambda is between 0 to where तो xn lambda को 1 रखने पे 0 आना चीना अरे बोलो भाई तो lambda को 1 रखो तो 1 क्या है बताओ यहाँ पर यह 0 हो गया चलो lambda को 0 रखो तो lambda extreme value पे आ रहा है सिरफ तो अगर मार लो में lambda की value 0 से 1 में लो तो नहीं आएगा रहा है बिल्कुल भी अरे in between चाहिए है हमारे को end points नहीं इसके बीच में infinite MLEs है इसके बीच में किते MLEs हैं तो lambda की value किसकी बीच में चीजिए 0 से equal to हटा रहा हूं वहां से नहीं समझें तो यह alternative method है अगर आपको check करना है कि कोई भी value ले सकते है between one by two and one by three one by four one by five तो आपको बताएगा MLE है कि पर काइदा वो है ठीक है next maximum of x1 is a complete and sufficient statistics for data maximum की बात कर रहा है change कर रहा हूं color c part तो क्या आप इस pdf को दुबारा से आशीश हमने ऐसे पढ़ा हुआ है one by theta mod xi is less than यह कैसे होता है चलो c party तो था हमारा बाकी लिखा ही नहीं होगा वो कहां गया मुझे किसे पता कहां से लगया मैंने कुछ किया नहीं मेरा कोई कसूर नहीं है f of x इस पर मैं कम बहुत कम ही class लिए मैं बोड़ पर था one upon mod xi one upon two theta mod x is less than theta which is greater than what तो in that case mod x one x two ऐसे होता ना so theta cap is equal to maximum of mod xi i one to where m अरे clear है यह बात के नहीं और क्योंकि theta gap maximum है तो maximum है तो वो complete sufficient statistics भी होगा क्योंकि इकलोता ही है वो joint में नहीं होता वो तो यह option correct है यह गलत थी यह correct है अब d पे आते है distribution of r and s option d students अब आपका function minus theta is less than x one is less than x n is less than what can we divide the entire equation by x n कर दो के divide तो आपका minus theta x n is less than यह x r by s is less than theta upon x n वो ठीक है छोड़ दिया उसको मान लो आपका theta gap x n है theta gap क्या है आपका x n है theta gap x n है तो क्या यह minus one r by s minus one से one की बीच में होगा की नहीं होगा क्या यह independent of theta होगा की नहीं होगा अले बोलो अगर x one रखोंगा तो depend करेगा लेकिन देखो ना कहतो रहा है distribution of r does not depend on theta yes when when theta cap is what theta gap तो हमारा x1 भी आ रहा था और minus x1 रेक्षन दोनों आ रहा थे ना तो एक्षन पे वो distribution ठीटा पर depend नहीं करता है करेट है कि नहीं बताओ तो यह डी भी हमारा true है तो a c d 3 है पर एगी के लिए हैं हां बेटा वो तो पूछा उसने distribution of r does depend on theta तो अगर मैं theta cap को x by xn ले लों तो depend नहीं करेगा पर यहां ना करें है हां ना करें हां तो आर वैस का distribution हमेशा ठीटा पर करेंगा कभी करेंगा तो डास नौट dependent theta ठीक तो लिग दिया जब theta की वाली एक्सेन होगी सकते हम समझा सकते हैं उसको तो इस पर डिपेंड नहीं करेगा ना बेटा डिपेंड़न ठीटा पुछता तो तो तोटर होता तो क्यों कि तो ठीटा की वैली एक्स वन रख लेते हैं चलो चलो छोड़ो उसको भी फंक्शन की रेंज ठीटा क्या माइनस ठीटा से ठीटा ले लिए यह वन आ गये हैं पर यह तो वन आए ना तो वन आएगा तो कट गया तो माइनस ठीटा कैन भी अनी नंबर ग्रेंड़ दन वन उल्सो राइट ना और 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 बनता नहीं बटा क्या लिखेंगे इसमें बता हूं अगर वन भी लिखता हो तो माइनस ठीटा एक्संवन बाई एकशन और यह वन आ गया और अगये अगर अब तेरा को संग्шь में आएगी मेरी बात ये आशीष बोल रहा था ये लिख दो तो लिख देना चीए था लिख दी है अब एक केस तो ये ले लिया ठीक है बटा एक केस ले लिया ठीटा काप की वैल्यू माइनस एक्सवन भी थी तो रखो माइनस एक्सवन कु tricks आया से एक वैजिटा था एक शरार है ना तो हमने है frozen सूच रहा है जब कि मा इस makes baking स्न को हमार्ष तरी मापर है है कि समंझांगत मतल aquell में अपको लें हमें लिख रहां बढ़ है एक अपनी टोल इस हो गया question अब clear है थोड़ा सा आगे बढ़ें तो A और B solve कर दिये थे और delete हो गए CD है इस पर अच्छा question नहीं भी कुछ confuse करता है बस R rest करके ले लिए कुछ भी बना दिया और देना जब मैं gate करांगा न आपको आप आप बोलोगे सारे question जो 23 में आए वो 21 में आए वो गेट में 22 में आए वो गेट में थोड़ा सा चेंज है बस अब कैसे करूं आशी बताई क्या करता तो इस पर जाओं अच्छा थैंक्यू जे क्या question है असानी होगा कुछ वो गया यह बताता हूँ भी आओ बच्छो पहले डिस्टिपूश में बताओ क्या है नहीं आजो मेरे साथ अगर आरोशी जी मैं y को x cube ले लूँ तो बताओ f y y exponential distribution आ रहा है कि नहीं आ रहा है मैं चेक करके दिखाता हूँ ऐसे दुका नहीं है transformation y x cube बना तो हमारा पीडियाफ और y क्या होता है x में x को y to the power क्या लिख दें इन्टु डी बाइ डी वाइ ओफ क्या y to the power नहीं यह करें डी बाइ डी वाइ ओफ अरे ठीक है तो x को y to the power 123 लिख और डी वाइ डी वाइ ओफ वन बै थ्री क्या हो जाएगा transformation करनी आती है क्या करोना transformation करके यही बनेगा तुमारा थ्री से त्री कट जाएगा सारा सौल वो क्या आपका देहना यही लालवला जो मैंने लिखा ही आरा कि नहीं आरा पहले बता हूँ थैंक्यू वेरी मच वो समझ गया था मैं तभी समझ गया था एक्सक्यूब लिख उसका डेरिविटिव यहां लिखा हूँ एक्सक्यूब और उसका डेरिविटिव यहां लिखा तभी समझ गया था मैं कि वाई को एक्सक्यूब लोगे तो डेरिविटिव यहां है तो इसका हो गया सौल अगर लेट भी करोगे बिटा जैसे आप मनीश मलीक मेथट से ट्रांस्वरमेशन सिखाऊं मनीश मलीक मेथट से ट्रांस्वरमेशन सीख लो भाई एक पर किसी जिखनी है तो वो क्या कहता है मनीश मलिक मेथड जीरो से इंफिनिटी आपने फंक्शन लिखा थ्री एक स्क्वेर अपॉंट थीटा एकी पार माइनस एक स्क्यूब बाइट थीटा डी एकस टूडबल टी क्या होने चीए अब वाई किसके बराबर है सब बदल लो एकस की जगह क्या लिखना है एकस की जगह क्या लिखना है तो एकस की जगह क्या लिखेगा बिटा वाई टूदी पार तो डी वाई किसके बराबर होगा तरह थ्री एक स्क्वेर वाट लिमिट शिमिट सब बदल दो अब लिमिट किसके आएगी वाई की 3x square dx कर दूँ dy कर दू न e की par minus y by theta dy इसकी totality भी क्या होगी बताओ यहाँ पर x का PDF यह था तो y का PDF क्या हुआ यह मेरा method है जैसे आप 12th class में let करते थे नहीं याद है आपको वो transformation ही होती है वो उसमें कोई formula लगाने जूद नहीं बढ़ती है आपको चलो हो गया पहले तो इतना काम हो गया अब बात कर रहा है summation x cube मतलब summation y की summation x cube मतलब summation हाँ तो summation x i cube का distribution gamma n,1 by theta होगा की नहीं अरे 1 by theta है ना parameter तो वहाँ पर अब क्या पुछ रहा है भाई पहले बताओ gamma में gamma में sufficient statistics क्या होता है समेशन x i होगा ना पूछ रहा हूँ summation x i sufficient है की नहीं है तो मतलब y sufficient है नहीं यहाँ पर तो y तो expectation नहीं काल रहा है उसका expectation of n minus 1 by y तो integration 0 से infinity n minus 1 into 1 by y gamma का formula बताओ 1 by theta की पार n gamma n है ना e की पार 1 by theta y x की पार अर्य ही होगा तो n minus 1 तो n फेक्टरल है यहाँ पर तो gamma n को n फेक्टरल नहीं n minus 1 फेक्टरल है यह है वो तो कोई नहीं n minus 1 और यह क्या है तो अभी gamma नहीं रखते हैं जीरो से infinity y बता कहाँ चला गया पार में चला गया उपर y के पार क्या हो गया और यह 1 by theta क्या हुआ भार बाहर बाहर ना अंदर क्या बचा e के पार minus integration बता answer बेटा गामा करेट है कुछ कटे होटेगा एन अरे गामा n minus 1 क्या होगा n minus 2 फेक्टरल होगा ना तो n minus 1 gamma n minus 1 n फेक्टरल होगा ना यार n फेक्टोरियल अपॉन फेक्टोरियल फेक्टोरियल फेक्टा की पार यह कटा ना 1 by theta आया कि नहीं आया अरे बोलो भाई हो तो गया यह हो गया अपना नहीं समझ में आया अबटा n minus 1 into gamma n minus 1 is n फेक्टोरियल नहीं बेटा gamma alpha को alpha minus 1 gamma alpha minus 1 लिखते हैं बेटा अब आगे देखो बी तो होगा नहीं of course अब आजो किस पर यूनीक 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 इन फारम लिए one by theta कैसे विटा यह वन n-1 अपन टी तो है नहीं गलत अन बाई टी इस दे अमली यह करना पड़ेगा अपको डी पार्ट आपको न पड़ेगा अन बाई टी जब अमली आफ वन बाई टी ठीटा यह करना पड़ेगा लाइकली बनाना पड़ेगा वो लॉग लाइकली उटेसब करना पड़ेगा पहले नहीं कराया के मैं नहीं है नहीं कराया आशाथ पहले यह पाद मुझे ध्यान नहीं हो तो कि आपको भाई यह निकालना पड़ेगा वन अपन एक्सक्व वाला ना यह वाला करना पड़ेगा है हुआ हो सकता है ना करें करा देता हूं मैं वैसे जाए मात बोलो जाए मात आदी बोलो बेटा यह वन अपन एक्स है समेशन वन अपन एक्स और यह समेशन एक्स है दोनों में बहुत फरक नहीं बेटा मैं भी कराता हूं तुर टेंशन मतले मैं कराब पहले एक्सका निकाल लएक्सका निकाल दा हूं अपने आपि फिल समझ में आ जाके तरको expectation of 1 upon x cube देखे दर बिटा तेर लिए कर रहा हूँ सरफ especially only for you expectation of 1 upon x cube तो 0 से infinity 1 upon x cube मेरे बिटा दर देखे यहाँ से देखियो 3x square by theta e की par minus x cube by theta देख x cube से cutting s को तो 3 by theta भार आ गया 0 से infinity x की par minus वन आया तो यह तो finite answer कभी हो इनी सकता this is infinite finite अरे क्योंकि x की par क्या है आपर अरे clear है बिटा तो यह तो होगा ही नहीं ना गलत हो जाएगा ही d answer आ सकता आपका d check करना आपको बिटा d का MLE निकाल लो और MLE भी बिटा इन्विरेंस प्रापर्टी भी लगे गी क्योंकि MLE आ जाएगा ठीटा का आप आ जाएगा t by n और हमारे को यहाँ पर क्या है n by t तो MLE जो ठीटा है वो t by n आएगा तो 1 by ठीटा n by t by इन्विरेंस प्रापर्टी करा दूं क्या सुच रहा है तो को इसको clear करके कराता हूँ यह तारो पहले सारे बच्चे a part है यह और यह है c part b तो पता ही है वो नहीं आएगा d part कर देता हूँ भी उदर कर देता हूँ साथ तो हो गए ना आज लगता दो तिन क्लास और देखे और तो पंद्रा हो गए यह बीस हो जाएंगे राम से ओफ्लाइंगे तो तुरह मन लगा रहेगा फिर होगे उतार लिया बच्चो ऑनलाइन वालो जब भी देखता हूँ यह फॉइल हमेशा उपर पढ़ी होती है एक हर क्लास में उतारी होगे मैंने आगे बढ़ें देखो लास्ट पार्ट करूँ ना लास्ट पार्ट का सोलुइशन ने देखो यह रहा लाइकलि हुड इस अ फंक्शन ऑफ थीटा तो जहां थीटा नहीं हो हमारा नहीं वन अपॉन थीटा की पार न ए की पार माइनस वन बाइटा समेशन एक्सक्यूब बाकिसर छोड़ दिया वने पीछे लौग लाइकल्ग उप थीटा माइनस Cathedral, लौग ठीटा माइनस वन बाइटीटा समेशन एक्सक्यूब इफ्रेंचेयर विस्पेक्ट टीटा तो माइनस न बाइटीटा प्लस वन बाइटीटा square summation x cube and equate it to what to minus 1 by theta भार ले लिया तो theta cap क्या आगया भाई आपका ये उदर गया summation x cube पा एना एना विचे ती बाई सो बाई इन्वेरियंस प्रॉपर्टी है ना सो वन अपॉन ठीटा क्या हो गया ये ही पुछा था ये लो हो गया बाई बट बट गामा अन थाने नहीं चाहिए? तब ही घर बड़ घर रहा है हो गया बच्चो ओनलाइन वालो बिटा दूँ लो भाई किसका ठीटा क्यूब एस्टीमेट क्या बात है कराएं तो पहले फॉर्मला ले लो आप गवरा गया था मैं गया CRLB of G of थीटा is equal to G डैश थीटा का upon लो आगया फिल तो फॉर्मला उता रहो function of थीटा because यहां पर बात औरी थीटा क्यूब की बिटा so थीटा क्यूब को हम function of थीटा मानते हैं बिटा ठीक है अब पहले CRL भी निकाल लेते हैं इसका बिटा लाइकली हुड़ बनेगा मेरे बिटा थीटा की पार एन और टेक्स आई ठीटा की पार ऐसे हैं और लॉग लाइकली हुड़ बनेगा बिटा एन लॉग थीटा प्लस थीटा माइनस वन समेशन लॉग एकसाई ओके फिर दी बाइ दी थीटा बनेगा और लॉग लाइकली हुड अच्छा निच्छे मैटर जाती है तो हिलता है क्या है सब यह आगया भाई है न तो डी टू बाइ डी ठीटा स्क्वेर क्या है भाई ओ भाई भुकम पारा है पता है यह तो भुकम पारा है या यह हिल गया यह मैटर की वेसे हिलता है यह डबल डेरीवटी क्या है न आपका तो सियार भी क्या होता है नेगेटिव रेसे प्रोकल न तो ठीटा स्क्वेर बाई इंटू इसका डिफ्रेंशेशन क्या होगा थ्री ठीटा स्क्वेर का तो क्या होगा नाइन और कैसे शिक्स अपॉन तो ए अंसर करेट है ना बी तो गरात हो गया अब क्या पुछा है पिटा आगे देश्ट नोट एंट इस्टिमेटर और अनबाई ठीटा विच अटेंज अच्छ ए रलभी अनबाईस ने चेक करो गटा अब एक्स्पिटेड वैल्यू पर थीटा कया आप पर तो निकालो थीटा कैप थीटा कैप माइनस थीटा कैप का एना वो तो वन बाई ठीटा करूनना है एस्टिमेट करो बेटा प्लीज वन बाई ठीटा करून दो मैंने भी स्वाल नहीं करना क्राम हैंगा अनबाईस नहीं सो करी लेंगे एक अंसर करेट है फॉर्टी है नहीं है दे इसिस अनबाईस नहीं वन बाईटा विच देंस यह भी है डी सही है अजू करेटल करेंसे यह करेंसे यह यह अजल यदित यह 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 कि इनका प्रिटेंगे हैं और बच्चों बाकी ने किया उनलाइन गायब होगे सारे होता हुए शुरु शुरु मैं आते हैं इस दो बच्चे हैं आरुशी बटनागर तो ही बैठी है जागरिती सिंग है बस बाकी सब का है मैंटाओ यह तो आता होगा अभी तो किया था क्या है देखो जाना is equal to, तो alpha क्या हुआ भाई, तो एक critical region तो दिया हुआ x greater than 3 ना, reject h0 when x is, when h0 is true ना, तो x greater than 3 मतलब x is equal to 4 and x is equal to, 5 plus x is equal to 6, क्या अंसर आ है बिटा, तो बहुत ही असान है, और beta क्या है, पावर फ्टेस्ट हैं देख, पता है आदत कैसे बड़ी, क्या ना में बुड़ी, इस तरह, परिदी, इन से बड़ी आदत, बीटा क्या दे रख्या देख, बहुर फ्टेस्ट, तो यहां जनरली ऐसी देते हैं, इसलिए इसे वाले कुश्न में, वनना हमारे जो, पावर फ्टेस्ट, रिजेट टेस्ट होता है, बीटा, इसमें भी, वन एच वन इस ट्रू ना, तो इसमें भी, एड़ कर दो भाई, फॉर, फाइव, शेक्स, तो टेन अलफा प्लस बीटा कितना हो गया, तो यह आपका एच नॉट था, बीटा, यह आपका एच नॉट है, यह हएच नॉट है, यह हएच नॉट है, यह टेस्टिंग का क्वेश्चन हो गया ना, बीटा, हो गया, बहुत इजी होगा, कुछ नॉट पका, वाट्स इट, कौन बताएगा, जल्दी से बताओ, 5, 10, 4, 15, अरे और यह ठीटा है कि देना क्वेश्चन में ठीटा तो नहीं कहीं है, क्यूंकि सैंपल दिया ना, इसमें, तो, एक्स वन फोर अंसर हो गया, थ्री कैसे अंसर, अच्छा मैक्सम थ्री ये वैल्ली हो है, ऐसे कैसे, ठीटा की रेंज थ्री से आगे नहीं है, ओके, देखो ना, क्या दिमाग लगा ना, जामना ने भी, देखो बिटा, रेंज पर टिपन करता है न, तो, एक्स वन इस गेड़े देन इकुल टो ठीटा, लेस देन एक्स टू, ऐसे करके आया, तो, ठीटा कैप आपका, एक्स वन हो गया वैसे तो, लेकिन, एक्स वन मतलब फोर होगी वैल्यू वैसे तो, लेकिन ठीटा का जो इंटरवल दे रखा है, वो कह रहा है, माइनस इनिफिटी से मैक्सिम कितना होगा, तो, थ्री ही हो सकता है, सारे फोर लिख्के आगए होंगे, चलिए जी, तो कि रेंज उद फंक्शन डिपेंड्स अन पैरामिटर ना, इसमें भी एक बात और लॉजिक दे सकता हूं मैं आपको, इसमें एक पार ठीटा है ना बटा, लाइक्लिवड फंक्शन जो होगा आपका, ऐसा ही होगा ना, ऐसा, और आपने पैरेमिटर किस पर एस्टिमेट किया है, और ये ठीटा की रेंज है, कहां से माइनस इनिफिटी से कहां तक, कहीं पर भी वैल्यू, ये थ्री ले लिया और ये क्या आ गया, तो पर फंक्शन तो आपका यहां जा रहा है ना, फंक्शन मैक्सिम्म थ्री पे भी तो बड़ा है, तो लॉजिक है कहता है, एमेली थ्री पे भी एक्जिस्ट करेगा, लॉजिक समझ में आया है कि नहीं है, मैक्सिम वैली ढूटते हैं ना हम लोग तो, जिस पर एमेली मैक्सिम हो, एमेली तो एक्सवन आ गया, पर ठीटा गांट गो बिवांड दैट, तो ठीटा 3 हो सकता है ना बटा, क्योंकि एमेली उस पर भी मैक्सिम लाइक्लिट एस्टिमेशन है, यह कोईस्ट ना क्वेश्टन है भाई आओ, कर चुके हैं साथ पहले भी एक बार, तो बारा करते हैं, X1 to X1 be a random sample from exponential distribution, फिर ठीटा गिड़ जरो इस अननोन, इफ X-bar is this, तो फिर फॉल इस तो फॉल इस नोट ट्रू, तो X-bar is UMVUE, अफ एस्टिमेटर अफ टीटा, तो टू है, पहले तो बताओ, इक्वल टू मीन ठीटा हुआ ना, पहले परामेटर बन बे ठीटा है तो, तो X-bar square की बात कर रहा है, इस बार, तो expectation of X-bar square, is variance of X-bar, plus expectation of X-bar का, variance of X-bar is variance of X-by, plus expectation of X-का, what is variance of X, ठीटा square, plus, तो ठीटा square भार लिया, तो N plus 1 by N आया है कि नहीं आया है, अगर मैं इस पर limit N tends to, अच्छा, limit नहीं करना है, तो ठीटा square के बराबर नहीं आई ये, ठीटा square के बराबर, तो गलत हो गया ना, ये तो, ये ठीक है मतलब अंसर, not true है ना, तो ये गलत हो गया, ये सही हो गया, और ये भी सही, वैसे, ये भी गलत हो गया है ना, तो ये भी अंसर आ गया पर लेकिन, तो not true मांगा ना, एक्स बार square is equal to ठीटा square भी आ रहा ना बिटा, अब नहीं, जैंसन से कैसे हैगा, variance of expectation of XN given X bar is less than variance, what is variance of XN पहले तो बताओ, जो करते हैं, variance of XN हो गया, ठीटा square, expectation of XN क्या हो गया, ठीटा, अरे ठीटा हो आ ना, तो variance of theta constant 0, तो ये भी true है, constant नहीं बिटा, करो ना इसको भी दीपार्ट को भी हो गया, ये भी, variance of XN आ रहाए ठीटा square, which is greater than equal to 0, yes it is true, तो हमसे not true माँग रहा था ना बिटा वो, बिटा, sample तो हमेशा ही given होता है, तभी तो function की बात होती है, वो तो हमेशा, it is always obvious कि sample given होगा आपको, नहीं, तभी तो वो XN लिख रहा है बिटा, given random sample ऐसे बोलता है, XN given random sample, यह given mean, sample given है तो sample का mean भी given है, variance भी given है, यह मैं फिर बताऊं तरह को दुबारा से, let me explain you better way, UMV की बात करते हैं पहले, UMV होने के लिए पहले उसको sufficient statistics होना पड़ेगा, तो what is the submission and statistics for exponential, exponential में जो X आता है वो power में आता है, power में तो summation XI is sufficient, तो summation XI upon N is also sufficient, तो it means X bar is sufficient, बोल बता, तो UMVUE, UMVUE कब होगा, वन expected value of that thing, given that is a sufficient statistics, given that is a, तो X bar is a sufficient statistics which is already given to us, and we are finding the expected value, आर यह समझ में बताब, this is much better way, तो UMVUE तो मुझे लगता है, जो बच्चे अटकते थे, बहुत सारे की UMVUE के question नहीं होते होते हैं, वो अब हो जाएंगे अब आपके, कभी अटकेंगे नहीं, बस unbiased नहीं से चेक करने होते हैं, मोटे तोर पे आपको, आपको, सफिशनसी की question ज्यादा आये नहीं होते हैं, लेकिन मुझे सफिशनसी की practice कराने हैं आपको, सफिशनसी में क्या कराना है practice में होते हो, minimal sufficient, हना, और complete, उसके question practice कराने है, minimal और complete वाले हैं, होगिया next, next please, बहुत easy question है, इसमें कुछ करना ही नहीं है, अंजी बोलो बिटा, ये testing का question है बिटा, हमारा ये h naught होता है, under हम जो भी काम करते हैं, under the null hypothesis करते हैं बिटा, हमेशा null hypothesis, mu is equal to mu naught, alternatively, mu is not equal to mu naught, mu is greater than mu naught, mu is less than mu naught, ये होता है, if we have two parameters, so let us take under h naught, we have h naught, mu and sigma, is equal to mu naught sigma naught, alternatively, mu and sigma is not equal to mu naught sigma naught, is greater than or is, less than, so जो भी काम होता है, under null hypothesis होता है, और h naught हमेशा, equality के लिए काम करते हैं, ये हमारी assumption होती हैं बिटा, we assume, जैसे हम assume करते हैं, हर problem normally distributed होगी, उसका common variance होगा, ये assumption लेके चलते हैं हम, ऐसी ये assumption भी लेके चलते हैं, कि h naught हमेशा, equality के लिए काम करें, तो किस case में equality है, c में है न, ये तो गलती होगा, कि दो parameter थे, right ना बिटा, ठीक है, और जब भी हम reject करते हैं, तो h naught को reject करते हैं, we reject h naught, और we do not reject h naught, क्योंकि under h naught ही काम हो रहा है, हो गया है तो, c is true, क्योंकि c ही equality, h naught जो है, equality के लिए काम इसी में कर रहा है, कभी भी h naught में greater than, ये less than का sign नहीं आएगा, ठीक है, अगर यहां less than equal to होता, ये greater than equal to होता, तो मैं दोनों को ठीक मन लेता, equal to होना जरूरी था, अगर ये next आपको भी घ्यान मिलेगा अच्छा, करा खाओगा पहले बता नहीं, रंडम सैंपल दिया हुआ है, 0.2 से 1.2, 0.1, 0.4, 0.3, 0.9, 0.7, और क्या function की range parameter बिडिपन करती है, तो अगर MLE method की बात करूँ, MLE method की, तो theta cap, xn हुआ की नहीं हुआ बताओ, तो maximum value क्या है, 1.14 by 10, 2, 7, 14, 2, 15, तो MLE में तो 7 बड़े 5, तो 7 बड़े 5 इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, यह तो outright reject हो गया आपका, अब बचा क्या method of, तो method of moments में expectation of x is equal to x bar, we have to find the mean of this sample, right, and expectation of x निकालना सिखा रहा हूँ आपको, तो 0 से half में x dx प्लस half से theta में x upon 2 theta minus 1 dx, प्लीज expectation निकालना जाएं उसको sample के mean से equate करिए, अरे ठीक है बटा, झालना जाएं आपको, c answer 32 by 15 आ रहा हूँ कर लोगे मिलें इसी है यह तो, अजी पता है नहीं बटाई तो कैसे निकालेंगे, थीटा ही तो estimate करना है विटा, थीटा क्या है बता तु बता थीटा क्या, मलें भी मीन क्या है बचो, मीन क्या है, 2022 क्या नहीं है, मीन आया है बटाई, टू थीटा प्लस वन अपॉन अपॉन एट, तो आपका मीन आया है, तू थीटा प्लस वन अपॉन अपॉन एट, और सैंपल का मीन कितना है, तू थीटा प्लस वन अपॉन अपॉन एट, और सैंपल का मीन आया हुए है आपका, 47 by 60 देख बिटा अब ये ठीटा ही तो निकालना था बिटा तो उसी के चिंता कर रही है कोई बात नहीं तो 47 into 8 by 60 minus 1 divided by 2 कर लेगी ठीटा आगे तरह हो गया हो गया 25 वा क्वेशन आपका असां था ना अशीश अंजी परिदी जी अगला क्वेशन भी इजी होगा आप मेरे साथ देखें बस बोड़ पर उसको अरे हो गया भाई क्यों वेर चिंता करते हो अभी करके दे रहे हैं आओ बच्चो बड़े धिहान से सुनो दो सैंपल हैं looking for a confidence interval statistics 8 X bar plus okay, please see here on the board, everyone please see first we have to find the distribution of that X size follows which distribution 4 mu comma where I vary from 1 to और यही है तो यहां से X bar का distribution क्या आएगा 4 mu रहेगा variance of X by N आएगा ना thank you, यही आएगा पका बच्छो Y bar का distribution X आए, Y आएगा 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 normal mu comma 1 और I काहां से आएगा 1 to 8, तो Y bar distribution correct okay now we have a Z is a random variable which is 8 X bar plus Y bar now what is expectation of Z 8 time expectation of X bar plus expectation of Y bar correct है बचा which is 4 mu plus mu कितना होगा mu variance of Z क्या हुआ नहीं नहीं अटोटे 64 बचा क्या होगा 64 variance of X bar plus variance of Y bar independent बोल रहा है ना वो 64 into variance of X bar 1 by 16 plus 16 64 4 कर दो नहीं इसको 33 बटे 8 आठ आगया अच्छा ये Z का distribution आए Z bar का नहीं आया अबी और जबकि confidence interval mean का निकलता है किसका निकलता है first we have to find the distribution of Z bar तो Z bar follows normal distribution expectation of Z comma variance of Z by N आएगा कि नहीं आएगा नहीं clear नहीं बात ही है तो what is expectation of Z 30 variance of Z by कुछ गढ़बढ किया कि मैंने अच्छा हाँ sorry मियू हूँ अच्छा और ये 33 by 8 और N N क्या लिखा जाएगा 16 प्लस 80 लिखना पड़ेगा बिटा में तो और कुछ आ रहे हैं नहीं कितना हो गया 24 ये ही आया अब क्या माग रहे है confidence interval अब बोड़ पर देखो मियू बिलॉंग्स टू Z बार प्लस माइनस Z अल्फा बाई टू सिग्मा Z अपॉन रूट N ये ही आएगा बिटा अरे ये ही तो था फामुला तो Z बार कितना हुआ हमारा सैंपल से निकालेंगा ना Z बार तो और Z अल्फा बेटो कितना परसंट 90 परसंट निकालना ना 1.64489 सिग्मा Z कितना है हमारा ये सारी वैल्यू है थर्टी थ्री अपॉन अट ये ट्वंटी फॉर चो सॉल्व करके है हंची बेटा अपॉन रूटन तो रूटन से कट जायागा ना नहीं तो सिग्मा अपॉन रूटन तो होता ही है फामुले में इसमें क्या सोचना था नहीं नहीं बेटा कुछ गडबड किया है मैंने जेट बार कर डिस्टिपोशनल लिए तो जेट बार क्या होता है फामुला जेट बार माइनस म्यू जेड अपॉन सिग्मा अपॉन रूटन होता ना बेटा तो रूटन तो वहीं पे ले लिया तो इसको यहां लेनी जूरूत नहीं थी में खाल में है ना हाँ जरूत ने थी गर बढ़ गर दी तो सिग्मा जेड अपॉन रूट न तो सिग्मा जेड तो निकाल चुके न अब निकालना पड़ेगा पेटा इसको इंटरफल तो बताओ जो भी वैलिव आई जेड बार तो होगे एट एक्स बार प्लस वाई बार अपॉन 33 एसा नॉट अरे जेड बार तो यह होगा ना एट एक्स बार प्लस वाई बार अपॉन 33 प्लस माइनस 1.64489 ठीक है अब सिग्मा जेड अपॉन रूट न की वैलिव चेक कर लो कि क्या आ रही है आरी कि नहीं आरी पड़े तो I'm close to the answer भाई कि उस्तों थोड़ी वह क्याल्कुरेशन तो आप भी करोगे 90 परसंट मतलब मैंने 55 परसंट चोड़ा ना तो पांच परसंट पर 1.64489 आता है जो कि आपका 1.645 लिखा है उसने देखो यही आ रहा है ना देख लो जो एक बार बस 33 बाएट अपॉन कितना है बेटा शोलाराट चौबिस ना तो चौबिस इंटू आठ देख लोग कटेगा या नहीं कटेगा उस्ता बाह ही धाने नहीं कि देखो डेजाआ है वही आया है नुकिए कि बादा है पादा नहीं, देहो क्या होगा भाई मेरे पास क्या अंसर है मेरे पास यह आ रहा है 1 upon 33 in to 8 1 upon 33 in to 8 यह आ रहा है पर तोसिंसी प्लेट ख क्लेएं नहीं этितनी 1 इंति रहाँ करते हों स्विस्टी ज़नों गीकाँ सि्गमा अपॉण्सिद्टि गचाँ ना प्लेकर था ढूंद 33 अना अपंड हेलेटध था यो उट फिर्टिटि वेटगे यही आ रहा है बटा इता हो जाए एट एक्स बार प्लस वाई बार अपॉन 33 प्लस मैनस 1.645 अंड रूट 1 अपॉन 33 इंटो 8 ठीक यही आ रहा है बटा यही आ रहा है ठीक है अब रुगो दूसरे पार रहता है लेंट क्या होता है लेंट क्या होती है लेंट का फॉम्मला लेंट इस एक्वल तू ट्वाइस जेड वन पॉइंट 645 अपॉन 2 रूट 66 क्या आ रहा है बच्चा कैल्कुरेटर से बता देगा इसको 5 अपॉन 2 रूट 66 बोलो 0.203 आश्वार तो लेंट इस लेंट इस लेंट इस दन वन गलत है नहीं तो ग्रेंट दन पॉइंट इस ठीक है ना अरे बोलो बटा लेंट जो है लेंट दन पॉइंट वन नहीं है पॉइंट 203 आश्वार तो उसे साब से लेंट जो है ग्रेट दन पॉइंट री है अब लास्ट बचाए अपना डी पार्ट म्यू बिलॉंग्स टू 90 परसंट डी पार्ट एक बाद आश्वार देख यह यह 90 परसंट कॉंफिटेंस इंटरवल है दोनों तरफ कितना कितना छोड़ा पाँच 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 क्या तरह म्यू हमेशा इस इंटरवल में बिलॉंग करें ऐसा जुरूरी है नहीं ना कहता है म्यूं आल्वेज बिलॉंग्स तो 90 परसंट सी आई नो दिस रॉंग इट इसमें म्यू की वैलिव जो निकाली नहीं पॉइंट टू जरू तरी उसको चेक कर लो बस एक बार बी ही करेंट ऑप्शन आ रहा है सी नहीं आ रहा फिर पिर सी में गलती है फिर हाँ तब ही अंसर तू के परिशान हो रहा है फिर तू फिर ये भी गलत हो जाएगा कि मैं तो इसको चेक करना पड़े गए पिर ये भी गलत हो जाएगा ठीक है ना हम इसको ठीक मान के चल रहे थे तो मैच नहीं कर रहा था तो इसका मतलब भी गलत ही है मेरे पास अंसर है B is the correct option तो इसके हसाब से गलत आ रहा है न सारा हाँ सही कह रहा है तो भाई इसके हसाब से तो पर वैसे समझ गए फार्मला के नहीं समझ गए बिटा जैड अलफा बाइटू सिक्मा पॉन रूटन होता है लेंथ यह फार्मला है बिटा कि अगर वह 90 परसंट बोल रहा है तो यहां 5 परसंट आ जाएगा बिटा काल्कुलेशन का पार्ट देख लेना बसे एक बार करते अगलती यहां पहसता है बच्छा जपकि मीर का कॉनिफेडिंस डेवलमा किसका मांगा है तो जेट बार चीए अपने को तो यह कहा चाहे बस यहां बच्छा ड़क जाता है नहीं, म्यों तो लिखा है, पर वच्छा नहीं, एक्स बार, क्यूंकि एट में भी एक्स बार है, वहां भी य बार है, तो जो भी जेड मानता है उसको सोच रहता है कि जेड बार आ गया, यहां गलती कर देता है, बस, ओके जी. यह बहुत अच्छा कुश्चन यह किसी से हुआ था बर्नौल डिस्टिबुशन है तो समेशन एक साइगा बाइनो में लो गया है ना अच्छा क्रिटिकल डिजिन दिया है साइज अलफा टेस्ट दे प्रोजेट एच नॉट इफ और अल्ली इफ गृतिकल डिजिन दिया है तो हमें समेशन एक साइफ तक है बिटा तो समेशन एक साइप साइक डिस्टिबुशन बाइनो मिल फोर कॉमा ठीटा हो गैना बिटा अब क्रिटिकल अलफा कंसिरप साइजive अलफा ट्राबैबर टी रीजेक्ट एच नॉट when summation x i is greater than k alpha given h naught is true h naught क्या था theta की value half है तो summation x i अब इसमें cases है k alpha की value क्या 0, 1, 2, 3 और तो k alpha को 0 लो तो 0 लोगे तो क्या करना पड़ेगा when theta is equal to what तो greater than 0 को 1 minus कर दो बिटा फोड़ा असान हो जाएगा यार तो equal to 0 करना ना सरफ तो probability y is equal to 0 मन्द बाइनमिल में 0 1 minus 4c 0, half की पार 0, half की पार 4 आएगा ना बिटा so which is 1 minus 1 by 16 तो 15 by 16 आ रहा ना alpha 15 by 16 कोई है 5 by 16 है 16 minus 1 ना ना इसके लिए इसके लिए इसके लिए एक्जेस कहा कर गया हाँ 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 1 minus 4c0 1 by 2 की पार 0 4c0 1 होता ना बिटा 1 by 2 की पार 0 1 by 2 की पार 4 तो 1 by 16 1 minus 1 by 16 15 by 16 आ रहा है आने दे कोई बात नहीं अब next case k alpha की value यह किसके लिए किया था k alpha अब किसके लिए करना है k alpha k alpha 2 k alpha 4 किसके लिए exist नहीं करेंगा इसी के लिए नहीं कर रहा exist 0 के लिए exist नहीं कर रहा पतानी शाहत 4 के लिए करें नहीं करें करके देखो प्लीज एक बार ज़गा अरे के अलफा चेंज कर रहा है इस बार क्रिटिकल रिजिन चेंज कर रहा है मतब के अलफा मत सोचो आप सोचो यह C है और C की वैलियू देती C can be 0, 1, 2, 3 और 4 वो notation डाल के confuse कर रहा है आपको तो C की वैलियू 0 ली C की वैलियू 1 लोग है तो and so on अलो अजू? आई अजू? आई कि मैं बैंक से फोन आ रहा है कुछ बात होगी कुछ डर लगता नहीं किसे ने पुछ कर दिन दिया कि सर्लोन की जुरूत है टॉप एक कार चोरी हुए वे दो साल हो गया होंगे आज तर टॉप अब लॉन देते रहें उस पर होगे बच्छो कर लोगे न सको यह बताओ आगे कराऊं कोई पांट और की अलफा को फोर लेकर दर लो क्या आएका बताओ क्य ऐलफा को फोर लेकर देखें तो जो लोगे तो तो वो तो तो ग्रेट दन 4 पर नहीं बात बन रही नहीं तो 3, 2 ऐसे लेके चलना बढ़ेगा आपको देंगा 1 by 4 नहीं आ रहा अच्छा ड़स नॉट एग्जिस्ट 1 by 4 मैं चेक करूं क्या है मेरे पास अंसर क्ये अलफ़ा 4 पे आ रहा है 1 by 16, 3 पे आ रहा है 5 by 16, 2 पे आ रहा है 11 by 16, 1 पे रहा है 15 by 16 और 0 पे आ रहा है 1 अरे गेड़र दन एकुल टुए यार वोई तो गेड़र दन एकुल टुटु था यह तो वन ही आगे ना मतलब वो एकुल टुटु ध्यान ने दिया ना महाँ पर ठीक है ओके समझ में आगे ना बात यह इंपॉर्टन है दो हजार बाइस का ही है क्वेस्टन यह भी आओ भाई बिया रणम संपल फ्रम पोजन दिस्टिपुशन और नौन यह पूछन आ है ने ना बेटा टुटु था ना बाइस ना टुटु था यह तो प्रमेशन एकुल धिए ने प्रमेशन एक्ट था ने फिन एकुल थाओ निकालो बीटा की वैल्यू उसमें क्या पूछना है और अफ टेस्ट है तो रिजेट अच नॉट ना तो समेशन एक साइज गिट अधन इकल तो वाट 5 वेन अच नॉट H1 इस टू ना और समेशन एक साइज के दिस्टिबुशन सम अफ पॉईजन इस पॉईजन ना पॉईजन 4 लेंड़ा होगा ना बिटा चार ने सैंपल साइज तो भाई तो बहुत मैंनत है तो 1 मैंनिस कर दूँ अरे नहीं यार 5 लेसें इकल टो 4 कर दूँ ना इतना सारा सॉल्व करना है तो एक्सेश को टो जीरो करें तो इसे आए का ना यार लैम्डा के वाली 1.5 बिट डालने पड़ेगी करना ही बड़ेगा भाई ये क्वेशन मैंने किया है हाँ किया है वैलो डालो 0.714 आरा अंसर इसका बिट लैम्डा के वो 1.5 से मिटप्लाए करो ना इसको 4 को क्या रहा 6 तो 6 कर दो ना इसको वैली को 4 लैम्डा के लिखना 6 के दिदो सिदा 0.714 किसके पुछ में आरा सी में है ये तो इसी है तो सॉल वज़ाए वो इसी है जो नहीं होता हो अटकर रहता है जिसका अंसर मिल जाए नहीं अभी नहीं कोशन मिलेगा तुम्हें तब मजाएगा तब सॉल नहीं करें तब पतत लेगा अभी जैम के तो सारे कराजों का लगभग में उतार लिए बच्चों ये तो अच्छा कोशन है आशिश बाबू सोचो परिदी जी डवल एक्सपनेंशल टेगी पार माइनस एक्स माइनस ठीटा को वाई एक्स बिलॉंग्स टू आर गुए विच अधेवनि श्रीटमेंट्स आर ट्रू एमीली निकालो भाई सक्क्या है गबताओ दें मॉड लगा है क्या दिक्क्राइब स्में sample size 4 है x1 less 2, x3, x3 less than 4 हो गया मुझे रहा है A answer correct होगा और C correct होगा sufficient B भी correct होगा whole sample तो हमेशा sufficient होता है A अगर order stats निकालोगे इसका midpoint पे तो आई सकता है mean क्योंकि symmetric curve है ना बिटा तो we can estimate the curve ऐसे है ना कर्व है ना बिटा तो half x minus less than theta है तो less than होगा तो plus हो जाएगा यह यह theta हो गया तो we estimate the parameter at the mean of this तो mean क्या है इसका x2 plus x3 by 2 a भी correct है इसका मैंने जाद दिमाग ने लगाया है simply कर दिया ऐसी आप भी कर सकते हो ऐसे बेटा this curve is symmetric about what theta ना तो mean क्या है इसका theta ठीक है तो whole sample हमेशा sufficient होता है यह भी c correct check कर लो ठीक है कि नहीं है c 1 by 4 x2 plus x3 x2 plus x3 theta theta plus 1 तो theta क्या है आपका estimate x2 plus x3 by 2 into x2 plus x3 by 2 plus 1 solve करो इसको जरा तो x2 plus x3 1 by 4 तो x2 plus x3 plus 2 आ रहा ना यह answer अच्छा यह क्यों current नहीं है कोई बच्चा बता सकता है मुझे यह बहुत अच्छा question है ठोड़ो change करो यार complete state बेटा जब भी complete पुछा है पहले sufficient रून होगे ना sufficient बताओ यह क्यों sufficient नहीं है चारो क्या बेटा पहले बताओ आप जब भी sufficient की बात करते थे x1 x2 whole sample x3 सब sufficient होता था कि नहीं होता था पिर आप बोलता था समेशन xy भी sufficient है x1 plus x2 plus x3 plus x4 भी क्या है फिर मैं बोलता था x1 comma x2 plus x3 plus x4 भी sufficient होगा ना मैं बोलता था कि नहीं बोलता था इसका question से तो कुल लेंड़न था ही नहीं इसका बिकॉज समझे की नहीं बेटा यहां भी x1 x2 आ रहा है यहां भी क्या रहा है x1 और बेटा प्रोड़ा टेक्स है समझे sufficient होता है आई लेकिन यह प्रोड़ा टेक्स ही तो है पर रिपीट और इंट चीजे तो इंडिपेंड़न नहीं है क्या नहीं है बटा ही तो नो हां बेटा तो इसलिए sufficient नहीं तो complete की बात कहां से आई मीन निकाल दिया मैं तो यार इसी मीन पर estimate कर दिया sample की मीन पर method of moment से करके देखना हां बेटा completeness कैसे आ जाएगी ऐसे बिना sufficient के सफिशन्सी है उसके बाद completeness चेक करते हो भी सकती नहीं भी सकती पर पहले तो sufficient condition है न है कैसे में नेगेटिव होगा और पॉस्टिव होगा यह मतलब बहुत अच्छा मिडियन ले तो एक्स मम कैसे होगा मीन मीडियन मौड सबसका क्या है बता इसका अरे कि किसके symmetric है थीटा कि इसका mean भी ठीटा है median भी ठीटा है mod b क्या है normal distribution का mean median mod क्या है mu तो estimate करते है था mean पर करते है ने estimate mu का इस दो एक सब्सक्राइब आता है ना है ना तो फिए बटा तो best reason I have given this is curve is symmetric about theta so its mean median mod तो मैंने भी have estimated the parameter the median or the mean whatever you want to say तो X2 plus X3 by half आ गया यह तो इसका ठीटा काप आई गया है बेटा MLE बहुत सारे होते हैं कि यह भी MLE है तो यह भी तो MLE है ने बेटा उसको इसकी है हाँ इसके समेट्रीक है बिद्धम कर रूफ ठीक है जितना रहा है उसके बड़ा है उतना ही उससे चुट है आप log likelihood सब करके देख सकते हो चाहो तो आप summation mod XI ठीटा आ जाएगा करके बताता हूँ यहाँ मिरे को करना ही बड़ेगा नहीं बिटा यह नोट इबल तो digest it तो लेट्स दू इट तो 1 by e की पार माइनस summation mod XI माइनस ठीटा अब ठीक है बटा log likelihood तो माइनस summation mod XI माइनस ठीटा करो ना तो मौड है तो we have to take the values I 1 to N सीधा derivative derivative कैसे करेगा यह तो MLE तो फेल हो गया नहीं तो तो सर की एक तो हम मानेंगे कि mod X माइन ठीटा इस ग्रेटर देन 0 0 से बड़ा ले 2 function यह होगे न अरे ऐसी होगा बेटा half X माइनस ठीटा is greater than 0 X माइनस ठीटा is —x माइनस ठीटा —x माइनस ठीटा लोग नहा है mod के अंदर तो x माइनस ठीटा है ना x माइनस ठीटा जीरो से बड़ा है तो E की पार minus x minus theta आ गया negative है e की par plus x minus theta आ गया खतम बात तो ये किसके symmetric है? theta के है ना तो ये x is greater than theta है ये x is मैं भी क्या बोल रहा था पहले तो sample में कोई positive value है वैसे तरपास आज आज चल एक तरीका और best तरीका ये तो sample नहीं दिया हुआ इसने बच्चों काम के बात sample की मालनों सारी value 1,2,3,5 है 0 से बढ़ी है तो सारी sample की value किस category में आगी? उपर वाली में आगी? तब आप x1 बोल सकते हैं सारी sample की value नेगीटिव आती तब आप x1 बोल सकते थे तो symmetric होती तो mix आती तो आपको फिर करना बढ़ता है जैसे मैंने किया भी आप समझ में आई बात आपको कि नहीं आई? तो sample की value पर भी काफी कुछ depend करता है इस question के अंदर पर यहां दी नहीं होई तो because the curve is symmetric about theta mean, median, mod, sub, theta है तो the best choice is the median, midpoint, best estimate कर दिया जै हमने लोजिकली भी तो सोचो ना आप sample को बहुत अच्छा question done है नहीं यहां तक वो हुआ है नहीं उससे तो होगा है नहीं आओ next यह भी बहुत दांसो question है नहीं x1 to xn sample size दे दिया random number normal mu,1 distribution where mu belongs to r is unknown a 0 से 1 में है a है कि वो alpha है पता नहीं एक कहां काम आ रहे alpha ही काम आएगा ना बतो to test the happiness h0 mu 0 alternative mu is going to delta okay is a constant let beta down to the power of this power and of the size alpha test digit h0 if and only if critical region दिया हुआ है x bar is greater than यही है ना statement is not true fixed value of delta beta increase alpha बाद में देखेंगे पहले alpha probability size of test and alpha reject h0 when h0 is true when mu is equal to what 0 probability z is greater than c alpha minus 0 upon 1 यही है ना बता x bar distribution निखालना पड़ेगा है पोलोस नॉर्माल mu comma 1 by 1 by root तो root n c alpha alpha की value किती दिया नहीं दी नहीं दी ओके एक में बोर्ड पर देखें इस फोटो को यह वाली value है z अगर इससे बड़ा है तो alpha right tail test है सरफ यह alpha है अगर root n c alpha है यही है ना बिटा बोल रहा है ना तो alpha size of test है जिस rejection region में आते हैं हम लोग तो अब क्या बोल रहा है alpha increases बोड पर ध्यान से आशीश alpha increases this value comes to this place यहां आ रहा है बढ़ रहा है alpha alpha increases then the fixed value of delta or the beta increases अब beta निकालना पड़ेगा क्या ओ करो या अगर alpha इदर बढ़ेगा तो यह वाला area n root n alpha c alpha decrease करना चाहिए बेटा value test statistics की छोटी होगी तभी तो alpha बढ़ेगा छोड़ना इस बात को तो test statistics ले आशी शिदर देख यह कहा है तरह टेस्ट test statistics की value छोटी तो मतलब छोटी तो मतलब यह alpha बढ़ा हुआ ना तो alpha increases means test statistics decreases अरे ठीक है alpha decreases मतलब test statistics तो rejection region है ना बटा तो वह ऐसी करके दूसरा भी करेक बजलती से शक्या में भी यार पर डिल्टा भी निकालना पड़ेगा ना भी तो बीटा बीटा निकालना पड़ेगा बीटा निकालने के बाद ही बात बनेगी थोड़ी सी अच्छा question है पड़ी है कौन सा करेट्टों का देखते हैं भी मिस्पिंटिक है मुझे नहीं बता question नहीं है answer तो है don't drown यह है question number हम दुज़र तेज़ पे है तानिस मार पर दो यह तो साफ दिख रहा है अलफा निक्रेज़स तो सी अलफा डिक्रेज़स यह तो क्लियर है ना बात अब बाकी निकालो बीटा यार मैं कुछ नहीं कर रहा है भी बीटा निकाल तो लो पहले अब बीटा आएगा अब बीटा आएगा क्या कि अब बीटा निक्रेज़स करता है तो यहाई अलफा फिक्स कर दिया तो अगर डेल्टा इंक्रीज करेगा तो यह वाली वैली बीटा क्या करेगा हमारा तो डेल्टा इंक्रीज मनलने C अलफा से बढ़ा होगा तो Z greater than minus स्था है a disrupt looks 3 सुर्ट देख़ो पहले पहले फैक्स करो देल्ट करिते हैं यहाँ हैं। तो भूले और रीजन इना गरिशन में हैं कुम्हकक नहीं उता रहा हुआ चैक करना अब्लटा कोई बच्चा कई प्रों करना ओंत। c alpha constant then which of the following statements are true for a fixed value of delta beta increases as alpha increases beta increases as alpha increases correct a to correct a to correct a and b b correct a to correct b b correct है कि देल्टा बढ़ा दे तो बीटा तरह निक्रीज़ तो होगा उस पुरी एक्वेशन में ध्यान देना पड़ेगा एरिया देना पड़ेगा प्लीज इसको एरिया से देखो आप एरिया ज्यादा आएगा कि कम आएगा प्लीज पॉल्टिक वैल्यू नहीं एरिया से देखना पड़ेगा एरिया जादा है कम आएगा जैसे इस वाले में डेल्टा को आपने फिक्स कर दिया पहले वाले में डेल्टा तो ही निसमें अगर अलफा इंक्रीज करेगा तो बीटा भी इंक्रीज करेगा कि यह पहला तो बिल्कुल ठीक है कि बीसी डी में भी ठीक है अब बड़ा टेक्निकल सा क्वेश्चन है ना कि वैल्यू दे देने चाहिए उसको कि इंक्रीज का मतलब होता है वेटा उपर की तरफ जाएगा डिक्रीज का मतलब नीचे की तरफ आएगा एडिया की बाद देख लो अपने आप आप कि क्या टाइम हुआ भाई बस करें लास पांची बजए अभी कितने पर कास थी तिन में थी ना ठीक तो आए यार बस अभी तो बहुत सारे क्वेशन होंगे किस पीपिटी पर बता सकता है तो तो मतलब 33 क्वेशन तो कर ली हमने तो 66 पीपिटी पे ना तो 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 बहुत है यार बहुत है अभी तो अभी तो 2023 पर भी नहीं पहुंचा एक दो नाइन तीन चार चार क्वेशन बचे नहीं तेज अभी शुरू नहीं हुआ है बाइस में तेईन बचे नहीं तीन चार बचे है बाइस में तेईस पूरा है तेईस में लगबग 10-12-12 क्वेशन है तो पंदरह तेईस तो कल शुकर वारा कल फिर रख लों क्लास लेता है वेक्सर की तो अभी भी चल रही है तो यहां से चोड़ते ही नहीं है तो कल फिर क्लास है भाई कल भी करता हम करते हैं इसको करके क्या विवेक्सर का लगवें नौट केंपल तो नौट केंपल लेवेक्सरी तो मैंदम जो आपका चुवा है ना है मैंदम यहां से चोड़ते हैं तो आपका बाद एक्सरी तो मैंदम क्या विवेवेश्ग केंपल लेवेश्ट वावेश्ग मैंदम यहां से विवेश्ग झाल झाल